हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग methods of collection of insects के बारे में पढ़ेंगे। आप लोगों ने कई बार अलग अलग प्रकार के insects को अपने हाथ से पकड़ा होगा या किसी भी तरीके से नेट से या किसी से पकड़ा होगा आपने। आज हम डिस्कस करेंगे कि और क्या-क्या तरीके हो सकते हैं जिनसे हम insects को कलेक्ट कर सकते हैं, पकड़ सकते हैं। तो insects जो हैं वो एक वाइड वैरायटी ऑफ हैबिटेट में रहते हैं, इसलिए उनको अलग-अलग प्रकार से पकड़ा जाता है उनके हैबिटेट के अकॉर्डिंग। जैसे कि कुछ insects जो हैं उनको हम हाथ से पकड़ के या उठा सकते हैं, हैंड पिकिंग बोलते हैं जिसे, या, या एयर में हैं अगर तो हम उनको एयर नेट होती है, एरियल नेट कहलाती है, उससे पकड़ कलेक्ट कर सकते हैं। एस्पिरेटर होता है जिससे उनको कलेक्ट किया जाता है, या फिर कई बार insects को ट्रैप करके भी कलेक्ट किया जाता है, जिसमें कि बर्लीज फनल और सेपरेटर जैसे इंस्ट्रूमेंट्स काम में लिए जाते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं first method, that is hand picking of insects. अब आपको यहाँ पे पिक्चर में दिख रहा है कि होल इंसेक्ट ये है, एडल्ट इंसेक्ट है, इसको पकड़ रहे हैं। और यहाँ पर देखिए ये एक कैटरपिलर है लीव्स के बीच में, उसको पकड़, पकड़ा, पकड़ते हुए दिखाया जा रहा है। तो स्मॉल insects जो होते हैं, स्पेशली जो सॉफ्ट बॉडीड होते हैं, जैसे ये वाला सॉफ्ट बॉडीड है, लार्वल स्टेज है, तो सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स जो हैं उनको हाथ से ही पकड़ के जनरली कलेक्ट किया जाता है, या फिर एक बहुत ही पतला कैमल हेयर से बना हुआ ब्रश होता है उसको यूज़ में लेते हैं, और या फिर एक बहुत ही डेलिकेटली उनको फॉर्सेप से पकड़ के उठाया जाता है। जो सॉफ्ट ब्रश जो होता है उसको मीडियम में डिप कर देते हैं, जिसमें कि insects को प्रिजर्व किया जाना है। तो जैसे आपको अल्कोहल में अगर प्रिजर्व करना है तो हम उसमें जो ब्रश होता है उसको अल्कोहल में डिप करेंगे और उससे फिर हम इंसेक्ट को पकड़ लेंगे। इससे क्या होता है कि जो इंसेक्ट होता है उसको मिनिमम डैमेज होता है। उसकी सॉफ्ट स्किन है, लार्वल स्किन जैसे आप यहाँ देख रहे हैं सॉफ्ट स्किन है, तो ये डैमेज नहीं होगी इस तरीके से। फॉर्सेप्स जब भी यूज़ करें उनको बहुत ही केयरफुली यूज़ करना होता है फॉर्सेप्स को, आ, क्योंकि उस केस में जब हम फॉर्सेप्स से जब पकड़ते हैं इंसेक्ट को तो उसको कुछ ना कुछ डैमेज थोड़ा बहुत हो सकता है। और जो छोटे insects हैं जैसे कि एंट्स हैं या फिर इंसेक्ट लार्वे हैं, उनके लिए तो बहुत ही केयरफुली फॉर्सेप्स का यूज़ करना चाहिए। आ, कुछ insects ऐसे हैं जैसे कि लीफ माइनर्स हैं ऑर्डर डिप्टेरा के, एफिड्स हैं हेमिप्टेरा के, और बार्क में रहने वाले कुछ बीटल्स होते हैं, पेड़ की जो बार्क होती है ना, छाल जिसे बोलते हैं, उसके अंदर रहते हैं। इन कुछ insects पत्थरों के नीचे भी पाए जाते हैं और कुछ वेजिटेबल्स पर भी फीड करते हैं, जैसे कि डर्माप्टेरा और कोलियोप्टेरा के insects फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स पर फीड करते हैं। ऐसे ही टर्माइट्स और एंट्स जो हैं उनको भी हाथ से पकड़ के ही उठाया जा सकता है, कलेक्ट किया जा सकता है। ओके, तो हम आते हैं नेक्स्ट मेथड पे कलेक्शन के that is sweeping. इस पिक्चर में आप लोग देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे ये ये नेट को फूलों के बीच में खड़े हुए हैं, थोड़ी बड़ी बड़ी ग्रास है यहाँ पे, और ये नेट से से insects को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर भी ये सिमिलर पिक्चर है, लॉन्ग ग्रास टाइप दिख रही है यहाँ पे, और यहाँ पर ये इस पे जो insects हैं उनको एरियल नेट, ये एक प्रकार की होती है नेट, इससे पकड़ने की कोशिश की जा रही है। तो स्वीपिंग के लिए एक प्रॉपर नेट की आवश्यकता होती है। जब भी insects को कलेक्ट करना हो, अपन को कलेक्ट करना हो हर्ब्स के बीच में, झाड़ियों के बीच में जब भी कलेक्ट करना होता है, तो स्वीपिंग नेट जो होती है उसका कपड़ा थोड़ा टफ होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब आपने एक बार हवा में चलाया, पेड़ों के बीच में ज़रा सा फंस के और फट गया, ऐसा नहीं हो। टफ क्लॉथ होना चाहिए और एक 50 से 60 सेंटीमीटर लॉन्ग उसका हैंडल होना चाहिए। आप यहाँ देख सकते हैं, देखिए लंबा हैंडल है, तो ऐसा एक हैंडल चाहिए। और डेप्थ जो है इस इस जाली की, इस नेट की डेप्थ जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 50 सेंटीमीटर होनी चाहिए, इस ये नेट या ये जो बैग जो है इसकी। तो स्वीपिंग मेथड का डिसएडवांटेज भी होता है, क्योंकि ये ये होस्ट प्लांट का डेटा नहीं बताती है हमको, और इंसेक्ट जो छुपी हुई जगहों में रहते हैं उनको इस मेथड से, स्वीपिंग मेथड से पकड़ना मुश्किल होता है, क्योंकि कुछ insects फूलों के अंदर ही छुप जाते हैं या पत्तियों में नीचे छुपे रहते हैं या ज़मीन पर होते हैं अंदर, या ज़मीन के थोड़ा अंदर होते हैं या ज़मीन पे छुपे होते हैं, तो वो दिखाई नहीं देते और वो एरियल नेट से पकड़े नहीं जा सकते। तो नेक्स्ट मेथड जो है इसके बाद, स्वीपिंग के बाद है, उसको हम बोलते हैं बीटिंग। तो जनरली क्या होता है कि किसी पेड़ के ऊपर कई सारे insects रहते हैं, लेकिन वो लीव्स के या या जो ब्रांचेस हैं उनके ऊपर रहते हैं, ये तो वो हमको दिखाई नहीं देते। अब आ, क्या किया जाता है, एक लंबी स्टिक लेके, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक लंबी स्टिक ले रखी है इस आदमी ने, और ये इससे जो इस पेड़ को झाड़ने की कोशिश है, जो ज़ोर ज़ोर से ये इसको लकड़ी को से मारता है अलग अलग जगह, तो प्लांट को बीट करना बोलते हैं इसको, बीट करता है ये प्लांट को। और उससे और नीचे क्या होता है कि एक नीचे एक ट्रे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए ये एक ट्रे है जिसमें कपड़ा लगा हुआ है। ट्रे ट्रे क्या है, मतलब एक फ्रेमवर्क है जिसमें कपड़ा बना लगा हुआ है। तो इस पर जब ये झाड़ता है स्टिक से आदमी, तो यहाँ पर इस जाली पर insects गिर जाते हैं। और एक नेट जो होती है उसको ग्राउंड पर, बिल्कुल ज़मीन पर भी रखा जा सकता है, जिससे कि insects जो हैं वो उसमें उसके ऊपर गिर जाएं, फॉल मतलब ग्राउंड के ऊपर ही गिरे सीधे जाली के ऊपर, और फिर भाग नहीं सके। तो बीटिंग भी एक प्रकार का इंसेक्ट कलेक्शन का इफ़ेक्टिव मेथड है। अब आ जाइए आप next method which is known as aerial netting. Aerial आपको पता है हवा में जब हो insects, उससे रिलेटेड है ये टर्म। नेटिंग मतलब जाली। तो एरियल नेट ये देखिए अलग अलग प्रकार की होती हैं। ये एक प्रकार की एरियल नेट मैंने यहाँ पे दिखाई है आपको। ये आ, ये जनरली फ्लाइंग insects जो होते हैं, फ्री लिविंग फ्लाइंग insects, उनको पकड़ने के काम आती है। जैसे कि हमको ड्रैगन फ्लाई, मॉथ या बटरफ्लाइज, वैस्प्स, बीटल्स या बीज या फ्लाइज पकड़नी है तो उस समय हमको इस प्रकार की नेट की आवश्यकता होती है। इस नेट का जो जो हैंडल का जो लेंथ है, ये वाला, ये हैंडल की लेंथ, इस इस नेट के जो डायमीटर है, ये पूरा का पूरा डायमीटर ये कितना होता है, यहाँ से लेके और यहाँ तक ये डायमीटर है, है ना। इसका डायमीटर कितना आ, होना चाहिए, उसकी डेप्थ कितनी होनी चाहिए, यहाँ से लेके यहाँ तक की डेप्थ कितनी होनी चाहिए, ये अलग अलग प्रकार की होती हैं। और ये जो इंडिविजुअल कलेक्टर जो है, जो जो आदमी कलेक्ट कर रहा है insects को, जो पर्सन कलेक्ट कर रहा है, उसकी चॉइस पर है वो कि वो किस प्रकार की डेप्थ वाली और कितनी लॉन्ग हैंडल वाली नेट को, एरियल नेट को काम में लेता है। But normally thirty to forty centimetre का डायमीटर होना चाहिए रिंग का। इस रिंग का जो डायमीटर है ये थर्टी टू फोर्टी सेंटीमीटर, यहाँ से इस एंड से लेके इस एंड तक जो है thirty forty, thirty to forty centimetres रहना चाहिए। और नायलॉन, नायलॉन बैग जो है ये इसकी depth approximately fifty to seventy centimetres काम में ली जाती है। हैंडल आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। जब इंसेक्ट को नेटिंग के द्वारा पकड़ा जाता है तो जब भी हम पकड़ते हैं इंसेक्ट को इसके अंदर तो नेट को टर्न कर दिया जाता है। हाथ को मोड़ेंगे तो नेट टर्न हो जाएगा और इंसेक्ट इसके ओपन एंड जो है इसमें से बाहर नहीं निकल पाएगा। अब जब insects को नेट से पकड़ लिया जाता है तो नेट, नेट को टर्न कर देते हैं जिससे कि इंसेक्ट बाहर नहीं निकलता। सॉफ्ट बॉडीड insects जैसे कि मॉथ और बटरफ्लाइज हैं, उनको बहुत धीरे से हल्के हाथ से बैग के जो बेस है, बैग का ये बेस है, बैग का बेस है, यहाँ से हाथ से पकड़ के उठाया जाता है, बहुत जेंटली, डेलिकेटली। ओके, तो ये हो गया एरियल नेटिंग। अब आ जाइए आप नेक्स्ट मेथड पे, इसको हम बोलते हैं कलेक्टिंग विद एस्पिरेटर। ये इंस्ट्रूमेंट जो सेम इंस्ट्रूमेंट है, सिमिलर है, ये एस्पिरेटर है एक प्रकार का। और जो स्मॉल एक्टिव इंसेक्ट होते हैं ना, बहुत तेज़ी से चलने उड़ने वाले, जैसे कि लीफ हॉपर्स होते हैं, वाइट फ्लाइज हैं, बग्स हैं, बीटल्स हैं, उनको हम एक एस्पिरेटर की मदद से सक करके, एयर सक करके और हम इनको कलेक्ट कर सकते हैं। ये एक बहुत ही सिंपल डिवाइस है और अगर इसको थोड़ा पेशेंस के साथ में यूज़ किया जाए एस्पिरेटर को तो हमको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, अच्छा कलेक्शन ऑफ insects हमको मिल सकता है।
ये एस्पिरेटर जो है वो जब स्वीप नेट में जब insects कलेक्ट होते हैं तो उनसे उन उन नेट्स में से इसमें ट्रांसफ़र किया जा सकता है, वो भी एक कन्वीनियंट मेथड हो जाता है और उसके बाद उनको रियरिंग केजेस में डाल दिया जाता है। एक आदमी को क्या करना पड़ता है इसको यूज़ करने के लिए कि उसको यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये इस डायग्राम में देख लीजिए, ये एक तरीके का ग्लास ट्यूब है। इस ग्लास ट्यूब में एक ये ट्यूब यहाँ पर लगी हुई है जहाँ से कि insects अंदर आएँगे, और यहाँ पर एक और ट्यूब लगी हुई है जिसे माउथ पीस कहते हैं। यहाँ पे एक रबर ट्यूबिंग है, इधर माउथ पीस, इसको माउथ पीस कहते हैं, और बाकी का ये एंड जो यहाँ से लगी है ये रबर ट्यूब है। रबर रिंग एक लगी हुई है जिससे कि ये दोनों के दोनों ट्यूब्स जो हैं वो प्लेस में रहें, सही जगह से रहें। ये ग्लास ट्यूब जो है इसका साइज़ अप्रॉक्सीमेटली 75 बाय 25 मिलीमीटर्स होता है, और इसके इधर वाली जो ट्यूब है जिससे कि एयर सक की जाएगी, यहाँ पर एक फाइन नायलॉन गॉज लगी हुई है जिससे कि insects इसके अंदर जब हम सक करें एस्पिरेटर से तो insects उसके अंदर न जा पाएँ। ठीक है, तो यहाँ पर एक रबर का स्टॉपर लगा दिया गया है। ठीक है, तो अब इस इंस्ट्रूमेंट में, एस्पिरेटर में क्या होता है कि इस रबर ट्यूबिंग से हम एयर को अंदर सक करते हैं, जो कि मेन ट्यूब है, ग्लास ट्यूब जो है उसके अंदर सक करते हैं। एक वैक्यूम क्लीनर को भी यूज़ किया जा सकता है एज एस्पिरेटर, क्योंकि वो भी सक करने का ही, सक्शन का ही काम करता है। और insects को जहाँ हर्बेज होती हैं, जहाँ हर्ब्स होती हैं जिसमें वो छुपे रहते हैं, या फिर जहाँ पर भी पत्थर के नीचे या कहीं भी छुपे हुए हैं, ऐसी जगह पे एस्पिरेटर अपन यूज़ कर लें तो वहाँ पे हम इंसेक्ट को आसानी से ट्रैप कर सकते हैं। अब ये यहाँ पे क्योंकि जाली लगी हुई है तो इंसेक्ट इस वाली ट्यूब से, ये वाली ट्यूब से अंदर तो आ जाएगा, लेकिन इधर वाली ट्यूब जिस पे फ़िल्टर लगाया है, एक पेपर हमने कोई क्लॉथ बांधा हुआ है या एक गॉज बांधी हुई है, उसमें से इंसेक्ट हमारे मुंह में नहीं आएंगे, क्योंकि हम यहाँ पे एयर तो सक करेंगे, इंसेक्ट इस वाली ट्यूब से अंदर आएगा लेकिन यहाँ से बाहर नहीं आ पाएगा और यहाँ पे इस ग्लास वायल में या बॉटल में कलेक्ट हो जाएगा इंसेक्ट। तो इसको हम एस्पिरेटर बोलते हैं। तो आगे चलते हैं। अब एक मेथड इंसेक्ट कलेक्शन का है, that is known as trapping method. Trap करने का क्या मतलब होता है? किसी को फंसाना ना, जैसे उसको हम ट्रैपिंग बोलते हैं। तो ट्रैप्स जो होते हैं वो बहुत इजी और काफ़ी इफ़ेक्टिव मीन्स होते हैं इंसेक्ट कलेक्शन के लिए। और ट्रैप कोई भी ऐसी डिवाइस हो सकती है जो कि इंसेक्ट को कलेक्ट, इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने का काम करती है, और इस तरीके की बनी हुई होती है कि इंसेक्ट उसमें एक बार अट्रैक्ट होके उधर आ गया उसके पास तो फिर वो उससे बाहर नहीं निकल पाता, ट्रैप हो जाता है। तो अट्रैक्टेंट की तरह यूज़ किए जाने वाले जो मटेरियल्स हैं और जनरल टाइप ऑफ जो ट्रैप होते हैं वो डिपेंड करते हैं कि हम कौन सा इंसेक्ट कलेक्ट करना चाहते हैं। तो इनमें से कुछ कॉमन ट्रैप्स जो हैं हम यहाँ डिस्कस करेंगे, जैसे कि एक है, आप देख सकते हैं लाइट ट्रैप। तो insect light trap, I L Ts भी बोलते हैं इनको। ये जनरली जो कई सारी क्रॉप्स पर पेस्ट का इन्फेस्टेशन हो जाता है उनको कलेक्ट करने के काम में आती है। और उसमें फ्लाइंग insects जो होते हैं उनको पकड़ लेते हैं, जैसे फ्लाइज है, yellow jackets, Asian lady beetles और रेड फ्लावर बीटल जिसे हम ट्राइबोलियम कहते हैं, वो वो भी इसके इसकी सहायता से पकड़े जा सकते हैं। ब्लू लैम्प्स जो होते हैं वो स्पेशली इस तरीके से डिज़ाइंड होते हैं कि वो जो लाइट एमिट करते हैं वो अल्ट्रावायलेट वेवलेंथ की होती है। ऐसे ही लाइट ट्रैप्स के अलावा बेट ट्रैप्स होते हैं जिसमें कि बकेट्स यूज़ की जाती हैं या बॉटल को ट्रैप्स की तरह से यूज़ किया जाता है। इनमें एक फनल लगा हुआ होता है और इसको सिंपल जुगाड़ जो होता है अपने यहाँ पे सिंपल तरीके से अपन जुगाड़ से भी इस ट्रैप को बनाया जा सकता है। इसके लिए कोई बहुत ही आ, मतलब इंस्ट्रूमेंटेशन की बहुत ज़रूरत नहीं होती, कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव इंस्ट्रूमेंट्स नहीं चाहिए। सिंपली एक इनएक्सपेंसिव वर्जन में क्या होता है कि एक यू जो बेट है उसको अट्रैक्टेंट की तरह यूज़ करेंगे। बेट का मतलब होता है चारा, चारा डालेंगे तो अट्रैक्ट होकर इंसेक्ट उसकी तरफ आएगा, तो इसीलिए उसको बेट ट्रैप कहते हैं। हम एक चारा रखते हैं एज अट्रैक्टेंट और इंसेक्ट उस बकेट की तरफ आता है या बॉटल की तरफ आता है जिसमें सोप वाटर भरा हुआ है या फिर उसमें एंटी फ्रीज एक केमिकल है वो डला हुआ है, तो इंसेक्ट जब उसमें आके ट्रैप हो जाता है उस बॉटल में या बकेट में। अब एक प्रकार का ट्रैप, बेट ट्रैप होता है ब्राउन शुगर ईस्ट बेट। ये सबसे आसान तरीकों में से एक है जिसमें निटिड्यूलिड बीटल्स होते हैं, एक प्रकार के बीटल्स होते हैं, उनको पकड़ा जा सकता है इस तरीके का बेट लगाकर, ब्राउन शुगर ईस्ट बेट लगाकर। स्पेशली कुछ मीठा या फिर कुछ सड़ता है ना कोई चीज़, तो उस पर भी ये इंसेक्ट अट्रैक्ट होकर आ जाते हैं। तो एक कॉमन मेथड जो है जो insects को बेट की तरह से यूज़ किया जाता है इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए, वो एक mixture of water, brown sugar और ईस्ट का होता है, जिसे एक मेसन जार में भर लेते हैं, जिसमें आजकल आप लोगों के शेक्स बनते हैं ना, बड़े फैंसी से दिखते हैं, इसमें स्ट्रॉ डाल के देते हैं, उसको मेसन जार बोलते हैं। तो ऐसे मेसन जार में आप एक मिक्सचर बना दीजिए वाटर, ब्राउन शुगर और ईस्ट का, और और उसको बेस ऑफ ट्री पे रख दीजिए, मतलब पेड़ के नीचे, मतलब बेस पे रख दीजिए पेड़ के, और या फिर उसको पेड़ की किसी डाली से उसको टांग दीजिए। तो इसको हम इस तरीके के ट्रैप्स को हम बेट ट्रैप्स कहते हैं। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। एक प्रकार का ट्रैप मैंने आपको बताया था, ये लाइट ट्रैप होता है, यूवी इसमें से लाइट निकलती है और इंसेक्ट इसकी तरफ अट्रैक्ट होके आ जाता है।
लाइट ट्रैप में क्या होता है कि एक एक आर्टिफिशियल लाइट जो है वो एक कॉटन या मसलिन जो होता है, मलमल का कपड़ा होता है, उसके पास रख दी जाती है और उधर लाइट जला दी जाती है उधर। यहाँ पे लाइट जलाई, अब क्या इंसेक्ट जो है वो लाइट से इकट्ठा होके यहाँ पे आना शुरू कर देते हैं। तो आ, क्या होता है ऐसे वाले insects जो लाइट से अट्रैक्ट होते हैं उनमें जनरली क्रिकेट्स हैं, ग्रास हॉपर्स होते हैं, मॉथ्स, मैंटिड्स और बीटल्स होते हैं। और अधिकतर insects जो है वो लाइट से अट्रैक्ट होते हैं और आके उस वाइट कपड़े पर बैठ जाते हैं। जैसे यहाँ पर कोई वाइट कपड़ा बांधे तो उस वाइट कपड़े पर बैठ जाते हैं, जहाँ से उनको आराम से हाथ से आप पकड़ सकते हो, हैंड पिकिंग जिसे कहते हैं, या फिर आप एस्पिरेटर यूज़ करके उन insects को कलेक्ट कर सकते हो। सिंपलेस्ट फॉर्म जो है लाइट ट्रैप का, उसमें क्या है कि एक लाइट सोर्स को एक चौड़े मुंह के फनल के ऊपर रख दीजिए। ये देखिए, ये फनल दिख रहा है यहाँ पे, ये फनल है और इस फनल के ऊपर ये हमने एक लाइट लगा दी है यहाँ पर। तो आ, क्या होगा कि इंसेक्ट जो है और ब्रॉड रिम्ड है ये फनल जो है वो चौड़े मुंह का फनल है काफ़ी। तो आ, इसको इस फनल का जो लोअर एंड है उसको एक आ, दूसरे कंटेनर में या ग्लास जार में हम आ, उसको फिक्स कर सकते हैं और इस इस ग्लास जार के अंदर हम कोई किलिंग एजेंट यूज़ कर सकते हैं। तो लाइट ट्रैप्स जनरली रात के समय काम करते हैं जब हम लाइट जला देते हैं और और ये जनरली सीजनल स्टडी करने के भी काम में आता है। किसी पर्टिकुलर सीज़न में कोई एक पर्टिकुलर स्पीशीज़ इंसेक्ट की अगर अवेलेबल हो रही है खूब या बहुत ज़्यादा होती है तो उस समय ये बहुत कारगर होते हैं और इनसे हम मास में काफ़ी बड़े नंबर में लाइट ट्रैप से insects को कलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाइए, लाइट ट्रैप के बाद हम आते हैं बेट ट्रैप्स पे। तो बेट ट्रैप्स जो होते हैं वो जनरली एक पर्टिकुलर काइंड के फूड या हार्मोन्स जो होते हैं, स्पेशली insects के अंदर सेक्स अट्रैक्टेंट्स जो होते हैं जिनको फीरोमोन्स बोलते हैं, वो प्रिंसिपल एजेंट होते हैं जिनको कि बेट ट्रैप्स के काम में लिया जाता है। तो बेट ट्रैप्स में हम या तो ओवर राइप कोई भी फ्रूट ले लें, ओवर राइप फ्रूट केला है जैसे पका हुआ बहुत ज़्यादा ओवर ओवर राइप फ्रूट जो है वो ले लें, या पीस ऑफ मीट ले लें, कोई सा भी मीट का पीस या कोई फ़िश का पीस ले लें, या कोई कहीं सड़ी हुई फंजाई है वो ले लें हम लोग, एनिमल एक्सक्रीटा ले लें। ये सब चीज़ों को एक प्रॉपर प्लेस पे रख देते हैं जहाँ पर कि इंसेक्ट उसको देख के अट्रैक्ट होकर उसकी तरफ आ जाते हैं। तो इस तरीके से बेट ट्रैप जो बनाया जाता है वो सिंपलेस्ट फॉर्म जो होता है वो पिटफॉल ट्रैप होता है, जहाँ पर एक जार होता है उसके अंदर बेट रख दिया जाता है और उसको सॉइल लेवल के नीचे रख दिया जाता है। और अब क्या होता है कि सॉइल लेवल के नीचे रखते हैं तो जो क्रॉलिंग insects होते हैं जैसे कि कॉकरोचेस और ग्राउंड बीटल्स होते हैं या एंट्स होती हैं, ये उससे अट्रैक्ट हो जाते हैं और बेट ट्रैप में चले जाते हैं। तो फ्लाइंग insects के लिए भी बेट ट्रैप को यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि एक सिंपल डिवाइस बनाई जाए जिसमें कि एक मेटल फनल रख दिया गया और उसमें बेट को सस्पेंड कर देते हैं ऊपर, ऊपर से सस्पेंड कर देते हैं, ऊपर से टांग देते हैं बेट को। ये देखिए ये यहाँ पे, यहाँ पे इधर ये बेट लगा रखा है। अब क्या होगा कि आ, ये आ, हम्म तो बेट ट्रैप जो है वो यहाँ पर इस तरह ऊपर लगा दिया जाता है, सस्पेंड कर दिया जाता है ऊपर से, और नीचे की तरफ उसके किलिंग बॉटल होती है, ये किलिंग बॉटल है। तो इंसेक्ट जब अट्रैक्ट होके यहाँ पर आएगा, बेट से अट्रैक्ट होके वो इस किलिंग बॉटल में गिर जाता है और हम उसको पकड़ सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये हो गए आपके बेट ट्रैप्स। अब आ जाइए विंड ट्रैप पे। तो विंड इंसेक्ट ट्रैप जो कि फ्लाइंग insects को अट्रैक्ट करने और कैप्चर करने के काम में आते हैं, उनको हम विंड ट्रैप्स कहते हैं। इसमें जो एपरेटस काम में लिया जाता है उसमें एक चैम्बर होता है जिसमें कि इंसेक्ट अट्रैक्टेंट रख दिया जाता है, उसको होल्ड कर सकता है वो, और, और वो इंसेक्ट अट्रैक्टेंट को एयर में रिलीज़ किया जाता है। और जैसे ही एयर में रिलीज़ करते हैं उससे क्या होता है कि एयर तो उसमें से पास हो सकती है लेकिन insects जो होते हैं वो इसके अंदर नहीं आ सकते। अब क्या होगा कि जो विंड ट्रैप्स होते हैं वो ऐसे पोजीशन किए जाते हैं, फर्स्ट ओपनिंग के ऑपोजिट पोजीशन किए जाते हैं। एटलीस्ट एक फनल शेप्ड एंट्रेंस होनी चाहिए एक चैम्बर की जिसमें कि insects एंटर हो जाएं ट्रैप में उस फनल शेप्ड एंट्री से। अब एक इंसेक्ट कलेक्शन कंटेनर जो होता है उसमें ऑप्शनली मतलब आवश्यकता होती है कि एक तरफ की ही एंट्रेंस हो, एंट्रेंस केवल एक तरफ हो, दूसरी तरफ बाहर जाने का रास्ता ना हो, इस तरीके का विंड ट्रैप बनाया जाता है। तो विंड ट्रैप जो होता है वो एक सिंपल मोजे नुमा, जो राब होती है ना आपकी सॉक्स होते हैं, एक सिंपल सॉक के जो कि इसको कि एक पोल पर अटैच कर दिया गया। जैसे आपने विंड सॉक देखा होगा एयरपोर्ट्स पे, अगर आप लोगों ने किसी ने देखा हो कभी, तो विंड सॉक तो डायरेक्शन बताता है विंड की, लेकिन इसमें यहाँ पर हम insects को कलेक्ट करने के काम में भी इस विंड सॉक को ले सकते हैं। तो पोल से अटैच होता है, एक सिंपल सा सॉक होता है, थोड़ा चौड़े मुंह का होता है, उसका जो माउथ होता है, रिम होता है, वो चौड़ा होता है, तो उसे उसमें विंड के साथ साथ insects ट्रैप हो जाते हैं। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि हम एक इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड सक्शन डिवाइस भी बना लें जिससे कि हम insects को ट्रैप कर सकें।
फिर इसके बाद एक पैन ट्रैप एक डिवाइस है। पैन ट्रैप जो होता है वो सिंपल डिवाइस होती है जो कि जनरली एफिड्स को अट्रैक्ट करने का काम आती है। आपने देखा होगा जब फेब्रुअरी के आसपास जब सीज़न होता है इनका एफिड्स का, जिसको आप हम लोग मोइला कहते हैं, तो ये जब इनका सीज़न होता है तो ये येलो कलर के अगर आप उस समय अगर कपड़े पहन के निकले निकलते हैं तो वो पूरे अट्रैक्ट होकर उस पर आ जाते हैं, आपके पूरे कपड़ों पर आ जाते हैं। तो इसका मतलब येलो कलर जो है वो उनके लिए अट्रैक्टेंट का काम करता है। तो इसलिए क्या करते हैं, एक मेटल की ट्रे लेते हैं, उसको पेंट कर देते हैं, येलो कलर पेंट करते हैं, उसको आधा पानी से भर देते हैं। अब insects इस कलर से अट्रैक्ट होके इधर आते हैं और इस पानी में गिर जाते हैं, जो कि आधा ही भरा हुआ है ये पैन जो है इसके अंदर आके ट्रैप हो जाते हैं और बाद में हम उनको पकड़ सकते हैं। तो this is pan trap. Next है बर्लीज फनल। बर्लीज फनल जो है वो सॉइल insects या फिर ऐसे insects को पकड़ने काम आता है जो कि पत्तियों की जो टूटी हुई पत्तियाँ ऊपर से पेड़ पर से गिर गिर के टूट जाती हैं, नीचे इकट्ठी हो जाती हैं, उन पत्तियों के बीच में जो insects रहते हैं उनको पकड़ने के काम में आता है ये बर्लीज फनल। अब इसमें क्या होता है कि बर्लीज फनल जो होता है, आप इसमें देख सकते हैं ये डिफरेंट पार्ट्स हैं। इसमें ए जो है वो, इसमें एक ई जो है यहाँ पर एक फनल है, ये देखिए ई is a funnel, और इसके अंदर थोड़ी सी मिट्टी और थोड़ा सा लिटर होता है। लिटर से मतलब जो कचरा जो होता है छोटा मोटा, जो लीव्स का होता है, लीफ लिटर होता है, वो सब पड़ा रहता है इसमें। और इसमें साथ ही एक हीट सोर्स होता है, ये एफ यहाँ पे ये बनाया हुआ है, ये बल्ब है, बल्ब से ये, ये पार्ट जो फनल है इसका ये हीट अप हो रहा है। तो और हीट सोर्स क्या है यहाँ पे आपके, हीट सोर्स ये एक बल्ब है, ये ना लैंप है ये, जो कि इस मिट्टी को यहाँ पर लीफ या जो लिटर है उसको गर्म करेगा। अब animals escaping from desiccation of the litter, मतलब जब ये अब इस मिट्टी के अंदर कुछ insects हैं, कुछ insects जो कि सॉइल में रहते हैं वो insects हैं, तो वो जो insects जब जब ये सूखने लगेगी मिट्टी, क्योंकि हीट मिल रही है ऊपर से, तो ये सूखने लगेगी, तो ये insects जो हैं वो नीचे की तरफ उतरने लगते हैं, ये इधर, और नीचे की तरफ उतरते हैं तो यहाँ पर एक बॉटल होती है, इस पर एक है ना, और इधर क्या होता है कि ये प्रिजर्वेटिव लिक्विड है इसके अंदर, और वो इस प्रिजर्वेटिव लिक्विड में आके गिर जाते हैं, क्योंकि ऊपर से तो गर्मी आ रही है, तो ये नीचे सॉइल के थ्रू मतलब ट्रैवल करते हुए insects इसमें आके गिर जाते हैं, जिसमें कि प्रिजर्वेटिव लिक्विड और प्रिजर्व हो जाते हैं, अपने आप हमारे पास इकट्ठे हो जाते हैं इस तरीके से। तो ये सारे मेथड्स हैं जो कि अब काम में आने लग गए हैं, नए वाले बर्लीज फनल और wind wind traps, pan traps जो हैं। तो आप इन कलेक्शन मेथड्स को पढ़िए और याद करिए। Thank you so much for listening patiently to me. Thank you.